नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel PAKSHALA seven में। आज मैं आप लोगों को फूल गोभी के कोफ्ते बनाना सिखाऊंगी। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, गोभी के कोफ्ते। जिन्हें गोभी की सब्जी खाना पसंद नहीं है वो इस तरीके से गोभी के कोफ्ते बना के खा सकते हैं, तो ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए मैंने ले लिया है गोभी। इसे मैंने गर्म पानी में अच्छे से बॉईल कर लिया था और इसे हम एक मिक्सर जार में पीस लेंगे। एक महीन पेस्ट बना देंगे कोफ्ते तैयार करने के लिए। गोभी को चाहे आप सब्जी के रूप में बनाएं या कोफ्ते बनाएं, किसी भी रूप में यूज़ करें, उसे गर्म पानी में बॉईल ज़रूर करें, उससे बहुत अच्छे से वो साफ़ हो जाती है। अब इसमें हम ऐड करेंगे बेसन। बेसन ले लिया मैंने आधा कप। नमक मिला दें अपने स्वाद अनुसार। हल्दी ले लेंगे, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, अजवाइन, हरा धनिया बारीक काट के ले लिया है। साथ ही में लाल मिर्च पाउडर और अदरक लहसुन का पेस्ट भी मिला दें। और इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे हम, क्योंकि गोभी को बॉईल करते टाइम ही इसने काफ़ी पानी सोख लिया था। तो ये पेस्ट बन के तैयार है। कोफ्ते के पेस्ट को इस तरीके से गोल शेप देकर इन्हें फ्राई कर लें। सभी को मीडियम आंच में पकाएं और बहुत ही अच्छे कोफ्ते बन के रेडी होते हैं। जब मिक्सी में मैंने जो गोभी का पेस्ट पीसा था उसमें भी कोई पानी ऐड नहीं किया था, क्योंकि ऑलरेडी गोभी ने पानी सोख रखा था जब मैंने उसे बॉईल किया था। तो ये देखिए दोस्तों, कोफ्ते भी हमारे सभी फ्राई हो चुके हैं। तो इन्हें भी हम सभी को निकाल लेंगे। हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए उसी तेल में मैंने ज़ीरा ले लिया है और तेज़पत्ता, दालचीनी, सूखी लाल मिर्च, दो इलायची, इन्हें भी फ्राई कर लिया। साथ ही में ले लिया है एक प्याज बारीक कटा हुआ और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन को अगर आप दरदरा कूट कर ले रहे हैं तो इसे पहले फ्राई कर लें, उसके बाद प्याज को फ्राई करें। और साथ ही में ले लिए हैं दो टमाटर, इन्हें मिक्सी में पीस लिया था मैंने। अब इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। नमक स्वाद अनुसार ले लिया मैंने, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, Garam masala, इन सभी चीज़ों को अच्छे से पका लें और इसे हम पाँच मिनट ढक्कन रखकर कुक कर लेंगे। पाँच मिनट बाद सभी मसाले और टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं जितना आपको ग्रेवी चाहिए। इसे 10 मिनट तक मीडियम आंच में अच्छे से पका लें। उसके बाद इसमें फ्राई किए हुए कोफ्ते ऐड कर दें और साथ ही में ऐड कर देंगे इसमें कसूरी मेथी। इसे अच्छे से क्रश करके कसूरी मेथी को ऐड कर देंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे, आप भी ज़रूर डालें। और इसे सिर्फ दो मिनट और पका लेंगे। दो मिनट बाद कोफ्ते हमारे बन के तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी गोभी के कोफ्ते बन के रेडी होते हैं। तो क्या सोच रहे हैं दोस्तों, आप भी फटाफट से किचन में जाइए और गोभी के कोफ्ते सभी को खिलाइए और मुझे बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.